हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आ यूटूब चैनल, जनरल एग्री, माइसेल, सोनु मिश्रा, टूटे डिस्कॉसरें अबाउट प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स, जिसे हम सौट में PGR भी कहते हैं, मतलब आज हम बात करेंगे पादा पृध्यनियंत्रक के बारे में ठीक है तो हमारा टॉपिक PGR इस्टार्ट करने से पहले हम थोड़ा ये देख लेते हैं कि एक होता है प्लांट न्यूट्रिंस और दूसरा हमारा PGR, प्लांट गोसे बिलेटर्स, तो प्लांट न्यूट्रिंस क्या होता है, पाददा पोफर कत्वर, यह पोफर में भाग लेता है, और पौधा पोसक तत्व हमें साब बाहर से ही घ्रान करता है, जैसे कि हम एप्लाइ करते हैं बौधे को, या तो वह एटमोस्फियर से ले लेगा, या तो वह स्वाज से ले लेगा, ठीक है, जिसे हम प्लांट न्यूट्रिंस कहते हैं, और हमारे पास कितने प्लांट जिद्धी रुख जाती है ठीक है अब देखने पीजी आर तो पीजी आर वोफर्ड में भाग नहीं लेता है और यह पौधी में ही संसलिसी होता है ठीक है क्लियर हुआ प्रांट ट्रेंट्स और पीजी आर क्या होता है अब हम अपना टॉपिक स्टार्ट करें पीजी आर उसकि जिया के इंदर उधपन होता है किसे हम इंडिजीनेस कंपोनेंट कहते हैं कोने में संस्लेशित होगा और संस्लेशित होने के बाद इसे पौध है कि विभीन इसे फागों तक पहुंचाया जाता है या ट्रांस्पोर्टेट किया जाता है वेर इट एग्जर्ट्स अफिस्योलाजिकल इफेक्ट इस भेरी लोग कंसंट्रेशन जहां पर या बहुत ही कम कंसंट्रेशन में ही हमारे जो फिस्कल इफेक्ट करता है या सार्डिक प्यालिट पन करता है हमारा हर्मोर वेरी लोग कंसंट्रेशन में ठीक है क्लियर हुआ हर्मोर्स क्या होता है अब देखो यह हर्मोर्स किसी भी जीवी जीव में हो सकता है हमारे अंदर भी हो सकता है ज लेकिन जब प्लांट के अंदर होगा या हार्मोन सिंथेलाइज अब उसके हम फाइटो हार्मोन कहेंगे ठीक है ना अब देखते हैं तर्म हार्मोन इस डिवाइड़ फ्राइम ग्रीक रूट्स मींस हार्मोन हार्मोन में उससे टू इस्टुमलेट मतलब उसे उत्तेजित करना या उसे सक्रिय करना ठीक है इसका मतलब और टर्म हार्मोन इसने दिया था इर्नेस्ट स्टार्लिंग याद रखना ठीक है हार्मोन तर्म इर्नेस्ट स्टार्लिंग दिये थे ठीक है अब देखते हमारा सेकंड पाइंट फाइटो हार्मोन फाइटो मींस होता प्लांट हार्मोन से होता है हार्मोन ठीक है ना फाइटो हार्मोन और और ऑर्गेनिक सविस्टेन्स प्रोड्यूस नेच्चुरली वाइड़ प्लांट्स वीजिंग मीनर्ट लो कंसंट्रेशन कहने मतलब यह है कि पौधे द्वारा यह प्ताकृतिक रूप से उत्पादित ज भूफे थो ठीक कम मात्र में एक्रोमिलेट या संद्रीत होते हैं या उत्थपन करते हैं ठीक हैं जो हमारा फइटो हार्मोन है increase, synergy and modify the growth and development जो हमारे प्लांट है उसमें यह तो increase करेगा या तो numéro करेगा या कुछ अधिम्रीमेड अधैका है फा calor स पायटो हार्मोन गेंगे हैं की थाइमेड आउख लूझा कुछ अधैक स्व भीकट्डे याद रखना हमारा फाइंटो हार्मों इसको हम ग्रोफ हार्मों भी कहते हैं ग्रोफ प्रमोटिंग supply UP कहते हैं ग्रोथ रेगुलेटर्स भी कहते हैं अब आगे बढ़ें अब देखते हैं प्लांड ग्रोथ रेगुलेटर्स पीजियार रिपर टू नेच्टरल और सिंथेटिक सबिस्टेंस इन चूलनेस दग्रोथ हैं डेवलाप्मेंट कहने के मतलब यह है कि यह एक नेच्टरिल प्राक पौधे के अंदर किसी एक पार्ट्स पर संस्लेसित होता है उसके पाद यह पौधे के संपूर्ण भागों तक इसको ट्रांस्प्रोट या पहुंचाया जाता है ठीक है जिसे हमारा सबसे पहला आता है आई यह अगदी इंडोल एस्टिक एसीड है कि नेच्टरल और सिंथ सिंथेटीक है ओई गुलेटर कर यह साथ फेली और और फिल्सके न यह कृद्ध्धि बढ़ाने वाला लेकिन जीतने भी प्लांट ग्रोथ इन्हीटर से जैसे कि आगजीन है जीव्रियन है साइटो कालीन है यह हमेशा प्लांट हर्मोन नहीं हो सकता ठीक है ना क्लियर हुआ अब देखते हैं टाइप साब पीजी आर तो दो प्रकार का होता है एक होता है ग्रोथ प्रमोटर दूपर होता मतलब ग्रोथ प्रमोटर जो ग्रोथ हो ड़ाता हो तक की आप अहगते हैं देखते हैं अग्रीक है है इसको व्रिद्धी को सेकेंड है अग्जिन में भी डिफाइन जो हमारा अग्जिन है मुगोध प्रमोटिंग मतलब व्रिद्धी को बढ़ाने वाला हार्मोन है वीच प्रमोट ग्रोथ वर्टिकल एक्सिस वेन एप्लाइड इन लो कंसंट्रेशन टू दा शूट आप प्लां में आग्जिन का बहुती कम मात्रा में अप्लाइड करते हैं तो जो हमारे प्लांट का यह जो होता है रूट पोर्शन इसको वर्टिकल सेक्सिस ठीक है यह हुआ हुआ यह हुआ वैटिकल गोथ में यह सहता करता है कौन ऑग्जिन अब तेखिन ने इन डिसकवर्ड एफ ड याद रखना किसमें किया था फिर आता है हेट्ट टोकसी हेट्रो और जिन आई एए इंडल एस्टिक एसिड वास आइसुलेटेट फ्रम यूमन यूरी जो हमारा आई ए ए है वह इसुमन एरिन से इसलेट किया गया था इसने किया था कोगल एक वेग्ञानिक है ठीक है कोग यार अब देखते हैं यूजे साफ और जीन तो पहला है हमारा एपिकल डॉमिनेंस करता है ठीक है में पंसलिस का इसी है एपिकल डॉमिनेंस करना दूप रहा है हाई और जीन लो साइटो काइनी फर्मेशन रूट और जिससे जिस प्रक्रिया से रूट बनेगा उसको हम अब देखते हैं और इनलारजमेंट और परमेशन अब आता है नेप्थलिक एसीड जो होता है क्या होता है हमारा फ्रूट परिपक बता के पहले ही गिर जाता है उसको एन ए रोकता है गिरने से ठीक है अब आता है डिस्क्रीजिंग इंटर नोट्स लेंग नोड्यूल्स य इंटर नोट्स लेंग जो होता है ना उसको वह कम करता है इंड्यूस करता है जो डिस्क्रीजिस होता है उसको इंड्यूस करता है फिर इट मूफ राम एपकल टू बेसली कहने के मतलब यह है यह रहा हमारा फ्लावर यह रहा हमारा फ्लावर और यह रहा कोई हमारा बेशल ठीक है यह एपिकल बर्ड में सिंथेसी सोकत बेसल की और मूब करता है ठीक है कौन और फिर आता है पर्थेनो कार्पी कि अब पर्थेनों का भी कहने का मतलब यह है कि विदाउट डेवलप्मेंट आफ फ्रूट विदाउट रटी लाइजेशन बीन इस चैनियूस में फ्रूट बन जाता है इसको यह इंड्यूस करते हैं अब देखते हैं ऑग्जिन दो प्रकार का होता है पहला होता है नेच्छ अब आगे बढ़ें अब देखते हैं आई ए और एन एन का क्या होता है प्रिवेंशन आप एपसेशन होता है जैसे की पत्तियों का विवना या कोई डेट टीसुए गे रहे है उसको यह रोखता है ठीक है कौन एए आई एए और एन एए फिर आता है अलफा एन एए इंटर आई एए यह रूटिंग और इस्टेम कटिंग हमारा को यह प्लांट है यह मालो इस्टेम है अब इसमें हमें रूट लाना है तो यह यह यहां से कि आई बी ए रूटिंग करता है ठीक है रूट फार्मेशन करेंगा ठीक है फिर आता है एए ए यह पार्थेनोकार्फी क्या होता है बताए धिया है अब आता है तू पर फाइव दीग होता है याद रखना आगजिन का विह एपिकल डॉरमेंसी रहा हमारा और यह रहा एपिकल बड़ और यह रहा हमारा बेश साल पर तो अगजिन जैसे इसमें इंट्वीड होगा तो यह एपिकल डॉर्मेंसी को रिमूब कर देगा और डॉर्मिनेंट कर देगा फिर यह एपिकल बड़ को इंडूस करेगा ठीक है यही अगजिन का काम है अब हम हुआ था एक जैपानी साइंटिस्ट थे जैपानी स्वेग्यानी कुरुशावा ठीक है कुरुशावा ने इसकी खोज किया था इसने देखा कि जो इंफेक्टेट जो प्रभावित सीट्लिंग है उसमें फंगफ है कौन सा जिब्रेला फ्यूजिकुराई ठीक है यह है कुरुशावा ने तो उसने देखा कि इसमें एक फंगस एक्ट्यू है कौन सा है जिब्रेला फ्यूजिकुराई इसके वज़ा से जो हमारे राइस का सीडलिंग है वो लंबे होकर बहुत पतले और पीला हो गया है ठीक है वो बहुत लंबे होकर टर्न वेरी थीन और बहुत पतले होकर पीले हो गया है ठीक है फिर उसने देखा इन एक्टिव सबिस्टेंस वस आइसोलेटेट जो फंगस है हमारा जिब्रेला फ्यूजिकुराई उनसे इनके जर्ये एक सबिस्टेंस आइसोलेट किया जो इंफेक्ट करता था शिडलिंग को और उसका नाम देर दिया जीब्रेली ठीक है जीब्रेली कहां से आया था बकान्य डीसिज लगता है राइस में उसके जर्यारिख इसे किसने कुष्वाहो जपानी सैंटिस्टेने ग्रो करके देखा तो पाया उसमें फंकस जीब्रेला फ्यूजीग और इसी जीब्रेला फ्यूजीकुराई में तो यह रहा हमारा इंटर नोट यह रहा सेकेंड इंटर नोट यह रहा सेकेंड इंटर नोट इस पीच के भाग को बोलते इंटर नोट दो नोट से बीच के भाग को बोलते इंटर नोट तो इसी को बढ़ावा देता है इसी इंटर नोट को जी बढ़ावा देता है ठीक है इंक्रीज जर्मिनेशन यह जर्मिनेशन को बढ़ावा देता है इंड्यूस मेलनेज इसको याद रख देना जो हमारे जी है जो सीट की सूफती वस्त है। उसको यह ब्रेक करता है। थीक, इनडूस्ट फल्वरी इन लॉंग डे anlam ये घ्रस்र। क्के से रिम में पिर्ड़ स्थर युर्ट ऑ़रेने दोगेश्य करेसे मिन क्वार्ट लाउट्थ में खूर हम था थी फैस फिर। प्लानिंग प्लॉइन को था मष्या है कि स्था प्लॉष्थति में क। नहीं पैसे स्थ présent. पौधे ले लेते हैं जिसको लांग डेल, लंबे समय तक या उसका डिवरेशन लांग होता है, उसमे भी यह फ्लॉरिंग को इंड्यूस करता है, कौन जी ए, फिर आता है, सिंथेसिस आप दा एन्जाइम एंड्याइम एमाइलेस ठीक है, यह हमारा अलफा एमाइलेस का सिंथ करता है कौन जी याज रखना फिर आता है इनलाज देदा फ्रूट एंड फ्लावर जो हमारा जिव्रेलीन है वह फ्रूट एंड फ्लावर में इनलार्ज करता है याने बढ़ोतरी करता है या उसके साइच को बढ़ाता है फिर आता है पार्थेनो कार्पी इंड्यूग लाइक अगजिन पॉब कर कि पूब एन इस्टोन तों सुध्य के स्टे ऑफिल इंडियुंग य कि रखो। यह पर्थेनों पूब कर रहा थां ॆउजीन को करना यह और यह भी करता है लेकिन पॉब लेकिन यहां पे कुछ कैसे पर जैसे कि पॉम और इस्टोन फूर्ट में अग्जिन ने पर्थेनो कार्पी को ठीक है अब देखते हैं साइटो कानियन के बारे में ठीक है इसे हम काइटो कानियन भी कहते हैं काइटीन भी कहते हैं अब काइटीन वास डिस्कवर्ड भाई सूप एंड मिलर नाइंटी फिव्टी में किसमें किया था टोबेको पीच कैलस में अब तोबेको पीच कैलस में कैसे किया था थोड़ा देख लेते हैं ठीक है मान चलिक है इसी कैलस को हम में लेकर ग्रों करेंगे ठीक है यह रहा मान के चलिए हमारा कोई मीडिया में मीडिया में पहले ही आरे ती बहुं-पारे नियूट्रेंट वग़े रहते हैं इसने बी जी ये वे गिरा भी पाया जाता है बीजी मतलब प्लांट गूत रेगुले स्केलास को मीडिया में ग्रो करेंगे ठीक है तो यही डिफ्रेइंश को कर प्लांट ग्रोग करता है तो इसमें क्या क्या था सूप ये ने है अगजी और लो साइटोसीन हाई आफ़्लाई किया तो देखा उसमें रूट डेवलप्मेंट हो रहा था ठीक है और इसके जफ्ट जब हाई साइटोसीन और लोग अगजिन दे रहे था तो सुट फार्मेशन हो रहा था ठीक है तो इसी से स्टडी किया था सूक एं मिलर ने फ्राम टोबे को पीच कैला से ठीक है कियर हुआ साइटोसीन अब इसमें केमिकल सबिस्टेंस होता था जिसको आइडेंटिफाइ किय है ठीक है इसे लेथम ने जो इमेट्च्वारण होता है उससे इसको औरिपएं किया था मतलब अब अरी पक्वा जो बुट्टे के बीच होता है उससे ऊसे ह्टुक्त किया था ठीक है लेथ takन अब देखते हैं सेटेक साइटोकॉनीन बीए द बिनजाईल अमीन छेक्ट के बताता है थाइगी थाइगे डायोजवराणं थीवार्णिपनाइल यूरीया थीक अब सीगशीट्थ है हमारा रूट्ड पीनल इंपॉर्टेंट साइट ऑप इन बन डायवज़ सेथे अब देखई धर नहें सांक्सानाप िए अधेका फंक्स rechtsया कने पार इस्का निर्ट वयर्ट को लिए अधेका जिव धगी है दिक करता है ठीक है यह फिमेशन करता है थीक है यह फीमेल नेस को करता है क्लियर हुआ और मेलनेस को कौन कर रहा था छा हुआ segreg Hetारिय खिर्षाट करह था मेल ठीक है ऑ? फिर होता है च作्मैलर प्रिंसी में स्टार्वी करता है फिर जबेद्ट के तडलर में को divides करता है flowering up short day plant यह short day पौधे में flowering करता है फिर delay up sentence कहने के मतलब यह है कि यह जिर्णता को रोपता है डिले करता है ठीक है फिर आता है हमारा cytokine provide resistance to high temperature cold and disease in some plants कुछ plant में यह high temperature और cold और disease से resistance करता है कौन हमारा जी है फिर करें आता है हमारा last point cytokine have been used of increasing self life of roots tweaking tweaking of roots induced and producing efficient root system increasing yield and oil content of oil seed like ground कहने के मतलब यह है कि जब हम cytokine के apply करेंगे तो यह self life को increase करता है fruits की quickness of roots मतलब है root formation बहुत जल्दी करता है फिर producing efficient root system यह root system को produce करता है ठीक है फिर increasing yield यह उत्पादन में व्रिद्धी करता है फिर oil content content ground nut में oil content oil content की मात्रा को increase करता है कौन cytokine clear हुगा भाई cytokine क्या होता है इनकी function अब हम आगे बढ़ें ठीक अब देखते हैं अब सेचिक एसीड एबी एठीक यह growth inhibitor hormones है इसका फार्मूला है सी 15 एस ट्वंटी ओफोर अब दूफरा कहता है हमारा एटी कॉट नाइंटी और हंडेट में यंग cotton fruits जो युगा का पास के फल है उसमें से strong एंटागोनेश्टिक को अलग कर दिया isolate कर दिया और उसका नाम रख दिया obsession two अब एंटागोनेश्टिक क्या होता है मान के चलिए यहां देखे यह कोई जी या और्गनीजम है ठीक है जो किसी दूफ्रे जीव या और्गनीजम पर अपने प्रभाव दिखाएगा और इसके वृद्धी विकास और बोला जाए तो वृद्धी विकास प्रभाव इंफेक्टेट शमता सब को यह प्रभावित करेगा कौन यह जीव इसी को बोलते हैं एंटागोनेश्टिक ठीक है अब हमारा तीसरा पाइंट आता है लेटर ऑन दीस नेम वास चेंज टू एपसेशिया एसीट पहले इसका नाम क्या था एपसेशियन टू था फिर बात इसे चेंज करकर एपसेशिक एसीट रखा गया ठीक है फिर इस सविस्टेंस आलसो इंडूस डॉर्मी ठीक है ना ठ करता है इसलिए इसको हम डॉर्मीन भी कहते हैं याद रखना ठीक है कोई पूछे अगर डॉर्मीन हर्मोन किसे कहते हैं तो अब हमारा नेस्ट टॉपिक है फर्स्ट ग्रोथ इन्हीबिटर्स वास ऑप्टेंड साम डॉर्मेंड पोटेटो ट्यूब कहने का मतलब यह है कि पहली बार इन्हीबिटरी मतलब जो ग्रोथ को घटाने वाला घटाने वाला हर्मोन किस से अप्टेंग गया था ता डॉर्मेंड पोटेटो ट्यूबर से ठीक है याद रखना फिर हमारा लाफ्ट आता है एबीए इन्हेंस प्लांट टॉर्रेंड टू वेरियस इस्ट्रेस लाइक वाटरियस इस्ट्रेस इस्ट्रेस सारम इसे हम इस्ट्रेस आरमन भी कहते हैं याद रखना ठीक है अब देख लेते हैं दर्घ्टि तो इंकलूडिंग बड्रमेंसी इन्ट ट्रीड वाल्मेंसी ठीक है यह बहुर्द अप्सेद और सिट ऑर्मेंसी इको को को बढ़ाता है लीप और फूट को ठीक है एक ने जिन्रता को बढ़ाता है लीप और फूट की फिर एपसेसियं आप लीपस फिर फ्लावर एंच्वूट्स मतलब देखा चाहिए तो यह हर तरब से हानी कानत है ठीक है कौन एपसेसिक एसीड फिर देखते हैं इंक्रीजिंग तो फ्रॉट इंजरी को और यह बढ़ावा देता है कौन एलॉंगेशन एंटी साइटो काइनी ठीक है यह हमारे लिए हर तरब से हानिका रहा है कि कौन एपसेशिया रहा है अब बात करते हैं इथेलेन के बारे में जिसका फार्मूला है है C2H4 ठीक है तो इथेलेन इस दवनली नेच्चुरल प्लांट ग्रोफ हार्मून ईग्जिट्स इन गेशियास फार्म यह हर्म एक आफार हैं जो गेशियास फार्म में पाया जाते हैं पांकी सब लिक्विट फार्म में होता है जिसने रिपोर्ट किया था इथेलेने फूट रेपनिंग हार्मोन ठीक है जो हमारा इथेलीन है वो एक हुट रेपनिंग फल को पकाने वाला हार्मोन है यह किस ने रिपर्ट किया था ब्रूग ने याद रखना बूर्ग ने ठीक जो भी पढ़ लेना जैसे आप लोगों को बने ठीक है फिर देखते हैं थार्ड प्रिकॉ हूर्मोन पर्समें थो है यह एक अमीनुम एसीट है सुछ इस रसल्फर कलेश और तैक है कि अ सामीनो एसींध है सुछ तयसंफीड पकाने का काम करता है प्लेशी फुट स्थे जो में कौन-कौन सा है बनाना आता है प على बादा है पियर है टोमेटो और सिट्रस है ठीक है फिड्ल सेकेड में आता था है इसए इनोची प्लउड़ा इन पाइनेपन यह हमारा इंपन के प्ल्वॉड को इन Bear करता है ठीक है इफेक्टिव एफेक्ट करता है सौरी यह हमें प्रभाविश करता है कि इसको पाइनेपल के फ्लावरिंग इंड्यूस को ठीक है फिर देखते हैं इट केस इन्हीबिटन अब रूट ग्रोथ कुछ केस में यह रूट ग्रोथ को भी इन्हीबिट करता है याने नुक्सान पहुंचाता है हानी करता है ठीक है इन्हीबिट करता है फिर इन्हीबिट पोलार मुमेंट आप आक्सीजन जो आक्सीजन का मुमेंट होता है प्लांट में उसको यह इन्हीबिट करता है ठीक है फिर इट इस्टिमूलेट इपिनेस्ट्री इपिनेस्टी अप ल तो यह हो गया अपर लिप ठीक है और यह लोवर लिप में होता है ठीक लोवर लिप में होता है यह भी एक हर्मोन है ठीक है क्लियर हुआ आज़िन जिब्रेलिन क्या होता है अब हम आगे बढ़े अब लाफ्ट हमारा टापिक है ग्रोट रिटार्ण डेन्स यह ग्रोट इनिविटर्स के अंतर गति आता है जिसमें हमारा तीन एश्ट्राज है कौन-कौन से पहला है साइकोसिल टू क्लोरो इथाईल ट्राइमिथाई अमूनियम प्लोराइ Dieses को बोलते हैं इसे बी बोलते हैं यह सब्सजाद रखना तरह सुगरिञडियर के कि इसको क्यों करते हमेली है ठीक है क्लियर हुआ ग्रोथ प्रमोटर ग्रोथ इनिवीटर अग्रोथ रिटांडेंस क्या होता है थैंक यू फार वाचिंग इस वीडियो इस्टार्ट टू इंड आई वुड़ अवर टॉपिक पीजियार अंदर इस्टूड अमीद करता हूं आज का लेक्षर हमारा प्लांड गोथ नियंतर या पादा पृद्धी नियंतर सभी लेको को समझ में आया होगा बीच में कुछ सब्सक्राइब करता हूं क्या है कि सब्सक्राइब कुछ इसू आ गया था चीक है ओके थैंक